नमस्कार फ्रेंड, मैं हूं टेक्निकल फोर व्हीलर चैनल से और मैं दोस्तों आज आप सबको बताने वाला हूं, दिखाने वाला हूं दोस्तों। यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, अभी हमारे पास गाड़ी आई हुई है, टाटा कंपनी का एस, टाटा एस गाड़ी है दोस्तों। और दोस्तों इस गाड़ी के अंदर जो है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग प्रॉब्लम है। यहाँ पे आप देख लीजिए, अभी जो गाड़ी है बहुत ही ज़्यादा हीट हो चुका है और फिर जो है दोस्तों हीटिंग से बहुत ही परेशान है। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि गाड़ी जो है अगर ओवर हीटिंग हो जा रहा है तो उसे कैसे सॉल्व किया जाता है।
यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, गाड़ी का जो फैन है बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है, फिर भी जो गाड़ी है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग हो जा रहा है। गाड़ी के अंदर क्या दिक्कत हो सकता है कि फैन जो है बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है, फिर भी जो गाड़ी है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग प्रॉब्लम हो जा रहा है और हीटिंग से बहुत ही ज़्यादा कस्टमर ने परेशान है। तो चलिए सबसे पहले आप सबको बता देते हैं दोस्तों, गाड़ी के अंदर अगर फैन नहीं चलता है तो गाड़ी जो है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग होने लगता है। दूसरा मैं दोस्तों आपको बता देते हैं, गाड़ी का जो रेडिएटर होता है अगर वो जाम हो जाता है, उसके अंदर कूलेंट नहीं होता है, रेडिएटर जाम हो जाता है, तो फिर दूसरा जो गाड़ी है हीटिंग होने लगता है। तीसरा प्रॉब्लम है दोस्तों, अगर वाटर पंप जो है अगर वो पानी का सप्लाई अगर बढ़िया से नहीं कर पाएगा तो भी जो गाड़ी है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग होने लगेगा। चौथा प्रॉब्लम आपको बता देते हैं दोस्तों, उसका जो वाल जैकेट जो होता है दोस्तों, वो थर्मो वाल जो होता है, अगर वो जाम हो जाएगा, प्रॉपर नहीं खुल पाएगा, तो भी जो गाड़ी है हीटिंग होने लगेगा। तो यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों आपको बता देते हैं, हमें उस प्रॉब्लम को चेक कैसे करना है कि जो गाड़ी है क्यों ओवर हीटिंग हो रहा है और क्या दिक्कत हो सकता है। तो सबसे पहले मैं आपको आसान तरीका बता देता हूँ। गाड़ी के पास में यहाँ आप देख लीजिए, हम आ गए हैं इंजन के पास में। अब उसके बाद दोस्तों गाड़ी का जो यहाँ पे देख लीजिए मेन पाइप है, जो इंजन के अंदर से जो पानी है रेडिएटर के अंदर जाता है, हम इसको पहले हाथ से चेक करेंगे कि जो पाइप है गर्म है कि नहीं है। उसके बाद दोस्तों अगर ये पाइप गर्म होगा तो उसके बाद हम दूसरा वाला जो पाइप है उसे चेक करेंगे। यहाँ पे अभी देख लीजिए पाइप जो है बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका है। अब उस वाले पाइप को, इस साइड का जो पाइप है उसे हम चेक करेंगे, उस पाइप का हीटिंग कितना है। अब चलिए उससे चेक करते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, आ गए हम इस वाले पाइप के पास। अगर इससे पकड़ रहे हैं तो दोस्तों ये वाला जो पाइप है कोई खास गर्म नहीं है, बिल्कुल मैनुअल है। ये पाइप जो है बिल्कुल गर्म नहीं है। तो दोस्तों एक पाइप जो है बहुत ही ज़्यादा गर्म हो चुका है, जो इंजन के अंदर से रेडिएटर के अंदर पानी जाता है, और ये वाला जो पाइप है इंजन रेडिएटर के अंदर से इंजन के अंदर पानी खींचता है। तो ये वाला जो पाइप है बहुत ही ज़्यादा ठंडा है, थोड़ा सा भी गर्म नहीं है। तो अब हम दोस्तों इसमें आप सबको बताएंगे कि गाड़ी के अंदर क्या कमी है कि गाड़ी जो है इतना ज़्यादा हीटिंग हो रहा है। एक पाइप जो ये वाला पाइप जो है गर्म हो जा रहा है, वो वाला दूसरा जो पाइप है बिल्कुल गर्म नहीं है। तो सबसे पहले दोस्तों इसमें हम आप सबको बता देते हैं, इस चीज़ में हमें चेक का क्या चीज़ करना होगा। रेडिएटर का जो फैन है वो बिल्कुल प्रॉपर चल रहा है, तो हमें रेडिएटर को चेक खुलवा के और उसे सफाई करवाना होगा। दूसरा में दोस्तों इसका जो थर्मोस का जो वाल है दोस्तों उसे हमें निकाल के चेक करना होगा कि कहीं थर्मो स्विच का जो वाल होता है दोस्तों, अगर वो वाल जो जाम हो जाएगा तो भी अगर वो भी नहीं खुल पाएगा तो गाड़ी जो है बहुत ही ज़्यादा हीटिंग होने लगेगा और एक पाइप जो है गर्म हो जाएगा और दूसरा वाला पाइप नहीं गर्म होगा। अगर रेडिएटर भी चौक हो जाएगा दोस्तों तो भी जो गाड़ी है एक पाइप हीटिंग हो जाएगा और दूसरा वाला पाइप जो है हीटिंग नहीं होगा। अभी दोस्तों इस चीज़ के बारे में मैं आप सबको बता दिया हूँ, अगर रेडिएटर जाम हो जाता है तो भी गाड़ी हीटिंग होने लगता है। अब दोस्तों अगर इससे भी और भी आगे जानकारी आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में जो दोस्तों इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है उसमें लिंक दे दिया हूँ दूसरा वीडियो का, वहाँ से आप देख के बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप।